लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें barkatbutique को और क्लिक करें बेल आइकन पर, ताकि सिलाई से रिलेटेड कोई भी वीडियो आप मिस ना कर सकें।
Hello friends, welcome to my channel. आज हम आपको bukram ka gol gala banana बताएंगे और कटिंग और stitching मैं आज आपको दोनों ही इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो उसके लिए मैंने ये कुर्ते की कटिंग कर ली है। नॉर्मली जैसे हम सूट काटते हैं सेम वैसे ही। और ये मैंने ली है बुकरम, जिसे हम कैनवास भी बोलते हैं। सबसे पहले तो हम इसकी चौड़ाई लेंगे कि कितनी चौड़ाई से हमें ये डबल करनी है। तो हम मोस्टली गला ढाई का रखते हैं, ढाई से तीन तक। ढाई का गला आपका कभी भी कंधे पर से उतरेगा नहीं, इसलिए अगर आपको ढाई की चौड़ाई रखनी है तो आप चार इंच लेके बुकरम मोड़ेंगे। मैं ये आधे गले की चौड़ाई बता रही थी, ढाई यानी पूरे गले की चौड़ाई पाँच। और चार इंच जहाँ से हमने लिया है वहीं से हम बुकरम को डबल कर लेंगे इस तरह से। अब हम बंद भाग की तरफ से ढाई इंच पर निशान लगाएंगे इस तरह से। तीन इंच का गला भी ठीक रहता है, लेकिन वो थोड़ा पतले लोगों के कंधे पर से उतरता है। अब हम गले की लंबाई लेंगे। अगर हमें तैयार गला चाहिए छः इंच का तो हम साढ़े छः इंच पे लेंगे लंबाई, और नीचे से चौड़ाई भी वही ढाई इंच लेनी है। इस तरह से चौकोर निशान लगा लेना है। अब हम गोलाई के लिए निशान लगाएंगे तो वो हम आधे इंच से एक इंच तक लगाते हैं। एक इंच की गोलाई बिल्कुल ठीक रहती है। इस तरह से निशान लगा देंगे, गोलाई कर देंगे। अब हम गोलाई वाले निशान से एक एक इंच फालतू पर निशान लगाएंगे, एक्स्ट्रा लेकर इसकी कटिंग कर देंगे। चाहे आप पहले अंदर का काट लो या बाहर का, कोई सा भी काट लो। इस तरह से काट देंगे अंदर का गला भी। और ये देखिए कितना परफेक्ट हमारा गोल गला कट चुका है बुकरम का। अब हम इसको बनाएंगे कपड़े पर। तो सबसे पहले तो हमें वेस्ट कपड़ा लेना है, जो बचा हुआ कपड़ा होता है, सूट का बचा हुआ कपड़ा ले लेंगे और उस पर एक तरफ हम इस तरह से गला रखेंगे, निशान लगा लेंगे दोनों तरफ और एक नीचे की तरफ। इससे सिलते वक्त हमारा गला जो है वो इधर उधर नहीं भागेगा। एक एक इंच एक्स्ट्रा निशान लगाकर काट देंगे। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसको फिर से रखेंगे गले को इस पर, कपड़े पर, और अब हम मशीन से कच्ची सिलाई लगाएंगे। आप चाहें तो हाथ से भी कच्ची सिलाई लगा सकते हैं, हाथ की सुई से।
ये निशान लगाने से हमारा गला ज़्यादा चौड़ा नहीं होता है, अपनी जगह पर फिक्स रहता है। और इस तरह से हम कच्ची सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए नीचे वाला निशान भी सही जगह पर आना चाहिए। इस तरह से सिलाई लगाते चले जाएंगे। ये देखिए हमने ये कच्ची सिलाई लगा ली है गले में। अब हम ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है ये ज़्यादा है एक एक इंच, अब हम इसको आधा आधा इंच छोड़ेंगे और बाकी हम एक्स्ट्रा कपड़ा काट देंगे। ये देखिए इस तरह से आधा आधा इंच छोड़ेंगे, बाकी सब कपड़ा काट देंगे हम। ये देखिए हमने कपड़े की कटिंग कर ली है गोलाई में। अब हम इस तरह से मोड़ेंगे इसको, यहाँ पर भी कच्ची ही सिलाई लगाएंगे और जहाँ गोलाई आ रही है वहाँ हम हल्के हाथ से कपड़े को मोड़ते रहेंगे। प्लेट डाल देंगे कपड़े में इस तरह से और सिलाई लगाते चले जाएंगे। और ऊपर जो हमारे इसमें एक्स्ट्रा है कपड़ा उसको हम काट कर निकाल देंगे। ये सिलाई लगने के बाद अगर हमारा कभी गला छोटा कट जाए आधा इंच तो हम इस तरह से कपड़ा रखकर उसको बड़ा भी कर सकते हैं। और अगर हमारा गला सही कटा है तो हम ये कपड़ा एक्स्ट्रा काट कर निकाल देते हैं। अब हम इस गले को बीच से डबल करेंगे, उल्टा ही डबल करना है हमें, और इसमें बीचों बीच चौक से निशान लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह से ऊपर कुटका भी लगा देंगे हम। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये देखिए इस तरह से हमारे निशान लग गए हैं बीचों बीच। अब हम सूट में निशान लगाएंगे बीचों बीच। तो सूट में हम किस तरह से निशान लगाएंगे, पहले हम सूट लेंगे। जिस पीस पर हमें ये गला बनाना है वही आगे का गला बनाना है तो आगे का पीस, पीछे का गला बनाना है तो पीछे का पीस। तो ये हमारा आगे का पीस है, सामने का। निशान जो हमें लगाने हैं वो सीधी तरफ लगाने हैं। इस तरह से हम डबल कर लेंगे सीधी तरफ से और बीचों बीच निशान लगाएंगे। बस उतने ही हिस्से में लगाते हैं जितने में हमारा गला आएगा, नीचे तक निशान लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। कुटका लगा देंगे बीचों बीच, जैसे गले में लगाया था सेम वैसे ही। और ये देखिए हमारे सूट पर भी निशान लग गए हैं बीचों बीच। अब हम इसके ऊपर जो हमने गला तैयार किया है वो रखेंगे।
बहुत ही आसानी से आप इस तरह से गला बना सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से हम गला रखेंगे सीधे सूट पर, सीधा ही गला, यानी सीधे पे सीधा, जो गले का उल्टा हिस्सा है वो आपकी तरफ आना चाहिए, आपको दिखना चाहिए। और बीचों बीच हम कच्ची सिलाई लगा देंगे। ये सिलाई लगाने के बाद हम इस तरह से गले को पकड़ेंगे और उधर सूट को डबल करेंगे और नाप कर देखेंगे कि ये गला हमारा बीचों बीच आ रहा है या नहीं। अगर गला बीचों बीच नहीं होगा तो कपड़ा ऊंचा नीचा निकलेगा, दोनों तरफ से गले का भी कपड़ा निकलेगा और उधर सूट का भी कपड़ा ऊंचा नीचा आपको दिखाई देगा। ये बिल्कुल सही गला लगा है हमारा, इसलिए अब हम इस पर सिलाई लगा देंगे। अब हम पक्की सिलाई लगाएंगे और बिल्कुल हल्की सी बुकरम पर चढ़ाते हुए हम सिलाई लगाएंगे। हल्के हाथ से लगानी है यहाँ पर गोलाई में, रोक रोक कर, और बहुत ही हल्की सी बुकरम पर चढ़ानी है, बहुत ज़्यादा बुकरम पर चढ़ाकर सिलाई नहीं लगानी है। ये देखिए, इस तरह से हमने सिलाई लगा ली है, पीछे से इस तरह से दिख रहा है ये। अब हम इसमें कटिंग करेंगे। तो कटिंग हमें करनी है आधा आधा इंच कपड़ा छोड़कर, बिल्कुल बुकरम के बराबर से नहीं काटना है, नहीं तो गला ख़राब हो जाएगा। आधा आधा इंच छोड़कर कटिंग करेंगे गोलाई में। और अब हम कट लगा लेंगे। जो सिलाई हमने करी है उस सिलाई से पीछे ही कट लगने चाहिए, सिलाई तक कट ना चले जाएं। और कच्ची सिलाई हल्की सी जो दिख रही है उसे हटा देंगे और गले को अंदर की तरफ पलट देंगे। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसमें सिलाई लगाएंगे। देखिए ये बुकरम ऐसे हमारी अंदर की तरफ पलट जाएगी। और अब हम सिलाई लगाएंगे गले की बिल्कुल किनारी पर, हल्के हाथ से सूट का कपड़ा खींचते हुए। और हमेशा जो सूट का कपड़े का हम जो खिंचाव रखेंगे वो मशीन की तरफ रखेंगे, अपनी तरफ नहीं रखना है। इस तरह से सिलाई लगा देंगे, फिनिशिंग के लिए लगाते हैं ये सिलाई। और अब हम एक बड़ी सिलाई लगाएंगे। इस सिलाई के लगने के बाद इससे हमारे गले की शेप एकदम साफ नज़र आती है। और अब हम बड़ी सिलाई लगाएंगे थोड़ी दूरी पर, वो हम तुरपाई करने के बाद हटा देंगे। हमें ये याद रखना है कि कपड़े को मशीन की तरफ धकेलना है, अपनी तरफ नहीं खींचना है, नहीं तो झोल आ जाती है गले में। और इस तरह से हमने ये कच्ची सिलाई भी लगा ली है। और ये देखिए पीछे से भी इतनी ही फिनिशिंग के साथ ये गला बनता है जितना आगे से बनता है सामने से। अब हम इसमें तुरपाई कर लेंगे हाथ की सुई से, और तुरपाई करने के बाद ये जो कच्ची सिलाई हमने लगाई है इसको हम हटा देंगे। ये देखिए तुरपाई करने के बाद हमारा ये गला बिल्कुल तैयार है और बहुत ही फिनिशिंग के साथ एकदम सफाई से ये गला हमारा बना है। ये हमने तुरपाई की हुई है।
एकदम परफेक्ट गोलाई भी नज़र आ रही है इसकी। जितना ये हमें यहाँ से साफ दिख रहा है उतना ही ये हमें पीछे से भी अच्छा दिख रहा है। और इस तरह से मेरी ये वीडियो कंप्लीट होती है। I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और आप भी ये गला ज़रूर ट्राई करें। Thank you.